नमस्कार, मैं ज्योतिष शिरोमणि राकेश पाठक आज आपको मंगल और केतु के बारे में बताता हूं। यदि मंगल और केतु आपकी कुंडली के सातवें भाव में हो तो जनन अंगों में या प्रोस्टेट की प्रॉब्लम हो सकती है, गर्भाशय में प्रॉब्लम हो सकती है, रक्तस्राव हो सकता है या सर्जरी हो सकती है। मंगल और केतु यदि आपकी कुंडली के आठवें भाव में बैठे हैं तो गुदा क्षेत्र में फोड़े हो सकते हैं, रक्त विकार हो सकता है, सर्जरी हो सकती है, बवासीर जैसी बीमारियां हो सकती है। यदि मंगल और केतु आपकी कुंडली के नवें भाव में बैठे हैं तो पीठ की जोड़ वाली अस्थियों में, पेशियों में भारी चोट लग सकती है या अन्य कारणों से रक्तस्राव या सर्जरी हो सकती है। यदि आपकी कुंडली में मंगल और केतु 10वें भाव में बैठे हैं तो जांघों में, घुटनों में भारी विकार हो सकता है। यदि मंगल और केतु आपकी कुंडली में 11वें भाव में बैठे हैं तो बाएं कान में विकार हो सकता है या सर्जरी हो सकती है। यदि मंगल और केतु आपकी कुंडली में 12वें भाव में बैठे हों तब क्या होगा? तब पैरों के अंगों में फ्रैक्चर हो सकता है या पैरों में प्रॉब्लम हो सकती है। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।